Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको थ्री फोर ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारा सा Umbrella cut plazo बनाना सिखा रहे हैं, जिसके लिए हमने 1.5 मीटर क्लॉथ लिया है, यानी डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर ये दो पीस हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ 27 इंच है और चौड़ाई में भी ये 27 इंच है। अब हम इसको ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लेते हैं। यहाँ से इसकी ऊपर की साइड से हमें इस पर सेवन इंच का निशान लगा लेना है। अब इस निशान को हमें मिला देना है। टोटल लेंथ इसकी 27 इंच है, तो हम सभी जगह से 27 इंच पर इस पर निशान लगा देते हैं। अब इन निशानों को हम मिला देते हैं। इससे नीचे की साइड की गोलाई हमारी बिल्कुल बराबर आएगी, कहीं से भी कम या ज़्यादा नहीं होगा। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। ऊपर की साइड से भी हमें सेम इतना ही cutting कर लेना है इसको। अब यहाँ से हम लेंथ में सिक्स इंच का निशान लगा लेते हैं और अंदर की साइड को हमें वन पॉइंट फाइव इंच का निशान लगाना है। अब इसको ऐसे तिरछा करते हुए जहाँ तक हमने निशान लगाया हुआ है वहाँ तक मिला लेते हैं। अब इसमें हमें हल्की सी गोलाई कर देनी है। अब हम इसको cutting कर देते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा आसन कटकर तैयार हो गया है। ये देखिए, हमारा इस तरीके से ये plazo बनकर तैयार हो गया है कटकर। यहाँ ऊपर की साइड हम इसमें बेल्ट लगाएंगे। बेल्ट के लिए हमने चौड़ाई में ये थ्री इंच है और लेंथ में ट्वेंटी थ्री इंच है। अब सबसे पहले हम अपने आसन को डबल कर लेते हैं और उसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। एक सिलाई यहाँ पर हमें और लगानी है। दो सिलाई लगाकर हमने ये आसन तैयार कर लिया है। दो सिलाई ही हम दूसरी साइड पर लगाएंगे। फ्रेंड्स, आसन पर हमेशा हमें डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे ये पहनने के बाद जल्दी से उतरते नहीं हैं। अब यहाँ से हम इसको ऐसे कर लेते हैं। ये देखिए, दोनों नीचे की साइड की हमारी मोहरी मिल गई है। अब हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकती हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर हमने बीच में इसके फिटिंग की सिलाई इस पर लगा ली है। अब हम इसमें बेल्ट लगाते हैं। ये जो हमारा जोड़ है, इससे हमें बेल्ट अपनी लगानी है और उल्टी साइड को बेल्ट को हमें रखना है और सीधी साइड को बेल्ट को हमें पलट लेना है। इस तरीके से अगर हम बेल्ट लगाते हैं तो हमारी साइड बेल्ट में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आती है। ऐसे ही हमें चारों तरफ से बेल्ट लगाकर अपनी इसको तैयार कर लेना है।
ये बेल्ट यहाँ तक हमने अपनी लगा दी है। अब दोनों पीस हम एक साथ मिला लेते हैं बेल्ट के और इसको जोड़ देते हैं यहाँ से। ये देखिए बेल्ट हमारी यहाँ पर लगकर तैयार हो गई है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं और इस पर सिल फोल्ड करते हुए बेल्ट पर सिलाई लगा लेते हैं। जो अंदर की सिलाई हमारी है वो हमें इसी सिलाई के नीचे की साइड को दाब देनी है। ये प्लाजो बहुत ही प्यारा सा बेबी के पहनकर लगता है। आप टॉप के ऊपर इसको पहना सकते हैं या इसके ऊपर कुर्ती भी बना सकते हैं। ये हमने यहाँ से नेफे को अपने फोल्ड कर दिया है। टू इंच के करीब इसको छोड़ दिया है इलास्टिक जाने के लिए। बेल्ट हमने, इलास्टिक हमने सेवनटीन इंच ली है। अब इसको बेल्ट के अंदर की साइड को हम पिरो देते हैं। ये देखिए इलास्टिक हमने पिरो दी है और दूसरी साइड को इलास्टिक को निकाल लिया है। अब हम इलास्टिक को एक दूसरे के ऊपर रख देते हैं और यहाँ से दो सीन सिलाई इसके ऊपर लगा देते हैं ताकि अच्छी तरीके से मजबूत हो जाए और नेफे के अंदर जाकर खुले नहीं। अब हम अपने खुले हुए हिस्से पर सिलाई लगा देते हैं जिसमें हमने लास्टिक डाली थी। अब इस लास्टिक के ऊपर बीच में नेफे पर हमें एक सिलाई लगा देनी है, आगे और पीछे दोनों साइड से नेफे को खींचते हुए। फ्रेंड्स, ये सिलाई लगने के बाद हमारी इलास्टिक मुड़ती नहीं है, ऐसे ही रहती है हमेशा बिल्कुल सीधी। इसलिए आप भी जब किसी भी चीज़ में इलास्टिक डालें तो बीच में इलास्टिक में सिलाई ज़रूर लगाएं। ये देखिए हमारा ये ऊपर की साइड से बनकर तैयार हो गया है। अब हम नीचे से अपना घेरा फोल्ड कर लेते हैं। फ्रेंड्स, नीचे की साइड से हमारा घेरा गोलाई का है तो गोलाई वाले घेरे को हमें ज़्यादा फोल्ड नहीं करना चाहिए, चौड़ाई में कम फोल्ड ही चौड़ाई में करना चाहिए, जिससे इसमें खिंचाव नहीं आता है, चुन्नटें नहीं बनती हैं, बिल्कुल बराबर हमारा बहुत प्यारा सा घेरा मुड़कर तैयार होता है। गोलाई वाली चीज़ में हमेशा कम घेरा चौड़ाई में मोड़ना चाहिए। अब हम इसके किनारे पर एक सिलाई और लगा देते हैं। फ्रेंड्स, इसके साथ हमने ये टॉप भी बनाया हुआ है। अगर आप फुल वीडियो देखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और सिर्फ प्लाजो भी किसी भी टॉप के साथ बना सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब।